आज हम उसके बारे में आपको बताएंगे देखें यह चीज में आपको बताने वाला हूं आप इसकी रेफेरेंस शास्त्रों से उठा सकते हैं अगर आप जोतिश का थोड़ा सा भी घ्यान रखते हैं तो आप 100 परसेंट इस चीज को समझ जाएंगे कि मैं क्या कह रहा हूं और अगर आपकी शादी हो चुकी है फटा फट से अपनी कुंडली निकालिए और देखिये कि जो मैंने कहा वो कितना मैच करता है और अगर मैच करता है तो डेफिनेट्ली इस वीडियो के में आप कमेंट करिए लाइक करिए उसको बहुत अच्छा लाइफ के अंदर ऐसे incident होते हैं आज एक मैं consultation दे रहा था तो मुझे किसी ने पूछा कि आप मुझे बताएं कि मेरा होने वाला जो लाइफ partner है वो कैसा होगा क्या qualities होंगी क्या strengths होंगी क्या weaknesses होंगी उसके अंदर तो आप मुझे इसके बार में बताएं तो वहीं से मुझे आज यह थौट आया कि मैं यह वीडियो आज जरूर बनाऊंगा देखे एक कुंडली के अंदर Zent average साथ ग्रह होते हैं और 2 छायआ उन्हेन जो साथ ग्रह है वह सूरच अंदरमा मंगल बुद्ध प्रसपति शुक्त बिश्यनी और Two चाया ग्रह है व राहूर के तु हैं यह सारे के सारे क्रह है एक डिगरी पे होते हैं अगर आप normal software के अंदर किसी भी software के अंदर आपना चार्ट बनाएंगे तो उस चार्ट के अंदर अगर ऐसे लिखा है तो उसके साथ कुछ numbers लिखे होंगे जिसे 26 degree 40 minutes 24 degree 10 minutes 11 degree 3 minutes तो आपको करना क्या है आपको इन सब सब प्लैनेट्स को एनलाइज करना है अभी राहू और केतु को बीच में मत रखी है क्योंकि वह थोड़ी सी कंफ्यूजन है लेकिन उसको कंसेडर जरूर करेंगे क्योंकि कल्यूंग है तो जो साथ प्लैनेट्स मैंने आपको पहले बताए उनकी डिगरी चेक करें इन सब प् प्लैनेट्स है यह सिग्निफाल करता है आपके स्पाउस को अगर लड़के की कुंडली है तो उसके हस्बेंट को और गाइस लेक्ट मी टेल यू दिस वान हंड़ेड परसेंट इन इस टूट कि आपको दारा कारका से अग्जैक्ली पता लग जाएगा कि आपका होने वाला चो लाइट पार्टनर है वो कैसा होगा उसकी क्या क्वालिटीज होगी